कक्षा छठी से दसवीं तक संपूर्ण संस्कृत व्याकरण सहित इस चैनल पर पढ़ाई हुई है तथा रीट संस्कृत दोनों लेवल की प्रथम एवं द्वितीय दोनों भाषाएँ इस चैनल पर पढ़ाई हुए हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के अपना अपना अध्ययन करें। श्री गणेशाय नमः, सरस्वत्यै नमः। कक्षा सातवीं के प्यारे बच्चों, आपकी संस्कृत विषय का आज इस वीडियो में चौदहवां पाठ पढ़ने जा रहे हैं। चौदहवां पाठ आपका है अनारिकाया जिज्ञासा, यानी अनारिका नाम की लड़की की क्या जिज्ञासा है उसको उसके पिताजी शांत करते हैं, सारे प्रश्नों के उत्तर देते हैं। इस तरह से अपना ये पाठ है। उसके बाद में पंद्रहवां पाठ भी हमारे चैनल पर उपलब्ध है, यानी पहले से लगाकर जितने भी पाठ है सारे के सारे हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं। आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के और कक्षा सात संस्कृत पाठ्य पुस्तक नाम की प्लेलिस्ट है उसको क्लिक करेंगे तो पंद्रह के पंद्रह पाठ खुल जाएंगे, आप कोई भी पाठ पढ़ सकते हो। इसके अलावा आपके सातवीं कक्षा की संस्कृत व्याकरण की प्लेलिस्ट बनी हुई है। कक्षा सात संस्कृत व्याकरण की जो प्लेलिस्ट है उसको आप खोलेंगे तो आपके संस्कृत व्याकरण के सारे टॉपिक आपको मिल जाएंगे, उनका भी आप अच्छे से अध्ययन कर सकते हो। तो अभी अपन शुरू करते हैं अनारिकायाः जिज्ञासा, यानी अनारिका षष्ठी एक वचन है, अनारिकायाः और आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, अनारिका की जिज्ञासा, ठीक है ना। तो इस पाठ के अंदर अनारिका अपने पिता के साथ जा रही है, तो रास्ते में वो अपने पिता से बहुत सारे प्रश्न करती है कि ये जो आ, ये जो बांध वगैरह पुल वगैरह बने हुए हैं ये किसने बनाए। तो उसके पिता कहते हैं ये हमने बनाए थे। तो वो कैसे हमने बनाए वो इस पाठ के अंदर आपको ध्यान से सुनना है, पढ़ना है। लेकिन जो एक एक शब्द पर आपके व्याकरणात्मक ध्यान रखना है उसको आप परफेक्टली ध्यान रखोगे। उसका कारण ये है कि आप लोग अगर व्याकरणात्मक ध्यान नहीं रखोगे तो आपको जो है पढ़ने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि कहानी तो कोई भी सुना सकता है। इसलिए एक एक शब्द में कौन सी विभक्ति है, विभक्ति, शब्दरूप, धातुरूप, प्रत्यय वगैरह, उसके हिसाब से आपको हिंदी अनुवाद सीखना है। तो शुरुआत में ये जो दो लाइन है इसका अनुवाद देखते हैं, उसके बाद में एक एक पैराग्राफ वाइज अनुवाद करेंगे। बालिकायाः अनारिकायाः मनसि सर्वदा महती जिज्ञासा भवति, अतः सा बहून् प्रश्नान् पृच्छति, तस्याः प्रश्नैः सर्वेषां बुद्धि चक्रवत् भ्रमति। अना बालिकायाः अनारिकायाः, तो अनारिका मूल शब्द है, इसका विशेषण है बालिका। अनारिका की विशेषता बताने वाला शब्द है बालिका, इसलिए ये विशेषण है, ये विशेष्य है। जो विशेषण विशेष्य होते हैं उसमें सेम विभक्ति होती है, इसलिए इसमें भी षष्ठी एक वचन है, इसमें भी षष्ठी एक वचन है। दोनों आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है। अगर इकारांत होता तो कुछ अलग हो जाता।
तो बालिका अनारिका के के क्यों लगा? क्योंकि षष्ठी संबंध का के की तो के लग गया। मनसी के अंदर मनस सकारांत शब्द है, सप्तमी विभक्ति एक वचन है। तो इसका अंदर मन में मैं क्यों लगा? क्योंकि सप्तमी अधिकरण में, ठीक है ना? मनसी यानी मन में, सर्वदा यानी हमेशा, सर्वदा यानी हमेशा, ये आपका अव्यय शब्द है, सर्वदा यानी हमेशा। महती यानी बहुत बड़ी, महती का मतलब बहुत बड़ी। जिज्ञासा यानी जिज्ञासा, जिज्ञासा का हिंदी अर्थ होता है जानने की इच्छा, ठीक है ना, जानने की इच्छा, जिज्ञासा। भवती यानी होती है, ये भू धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन है, भवती भवते भवंती, भवती यानी होती है। बालिका अनारिका के मन में हमेशा बहुत बड़ी जिज्ञासा होती है, तो ये इसका विशेषण है। जिज्ञासा का विशेषण है बहुत बड़ी, क्योंकि जिज्ञासा की विशेषता बता रहे, इसलिए ये भी प्रथमा एक वचन है, ये भी प्रथमा एक वचन है। ये नदी की तरह इसका रूप चलता है महती, और इसका रूप चलता है आकारांत स्त्रीलिंग शब्द लता की तरह। अतः यानी इसलिए, अतः यानी इसलिए, सा यानी वह, सा तत् सर्वनाम शब्द है, और इसका आपके तत् सर्वनाम शब्द प्रथमा विभक्ति एक वचन है। सा यानी वह, बहुन यानी बहुत से, बहुन यानी बहुत से, इसके अंदर भी आपके बहुन के अंदर जो बहु शब्द है, बहु का मतलब बहुत होता है, तो उसका जो द्वितीय विभक्ति बहुवचन है बहुन यानी बहुत से। प्रश्नान यानी प्रश्नों को, प्रश्नान यानी प्रश्नों को, ये द्वितीय बहुवचन है। पृच्छति यानी पूछती है, पृच्छ धातु है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन, इसलिए वह बहुत से प्रश्नों को पूछती है। वह पूछेगा कौन? जिसके जानने की इच्छा होगा, ठीक है ना। आप प्रश्न, आप में से कुछ बच्चे प्रश्न पूछते हैं टीचर को, और कुछ लोग पूछते ही नहीं है। कुछ के दिमाग में आता है कि ये कैसे हुआ, फिर भी टीचर को नहीं पूछते हैं, तो उनके जानने की इच्छा नहीं है। जिसके जानने की इच्छा होती है वही पूछते हैं, प्रश्नों को पूछ, पूछती हैं, ठीक है ना। तस्यहा, इसके अंदर षष्ठी विभक्ति एक वचन है, तत् सर्वनाम शब्द है जो पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग तीनों में चलता है, तो ये आपके स्त्रीलिंग में षष्ठी विभक्ति एक वचन है, तो षष्ठी संबंध का के की, तस्या यानी उसके, के क्यों लगा? क्योंकि षष्ठी है। प्रश्न यानी प्रश्नों से, प्रश्नों से क्यों लगा? क्योंकि आपके तृतीया विभक्ति बहुवचन है, और तृतीया विभक्ति में करण कारक होता है, चाहे एक वचन हो चाहे बहुवचन हो, तो ये बहुवचन है। कैसे है देखो, रामे रामू रामा रामम रामू रामान रामेण रामाभ्याम रामई प्रश्नई, समझ में आया? तृतीया बहुवचन है। प्रश्न यानी प्रश्नों से, सर्वेषाम यानी सभी की, ये आपके षष्ठी बहुवचन है। सर्व सर्वनाम शब्द है, सर्व का मतलब सभी होता है, सभी की, की क्यों लगा? क्योंकि षष्ठी संबंध का के की। बुद्धि यानी बुद्धि, चक्रवत यानी चक्रवत भ्रमती यानी घूमती है, उसके प्रश्नों से सभी की बुद्धि चक्रवत घूमती है। अब ऐसे अनुवाद होता है, ऐसे अनुवाद तभी होगा जब आप हमारे चैनल पर जो शब्द रूप और धातु रूप पढ़ाए हुए हैं, आपकी जो मैंने शुरुआत में बताया कि जो आपके संस्कृत व्याकरण, कक्षा सात संस्कृत व्याकरण की प्लेलिस्ट है, उसके अंदर 40 से 50 वीडियो है, ठीक है ना। वो आप एक बार पढ़ लिए तो आपको आठवीं में, नौवीं में, दसवीं में संस्कृत का किसी तरह का कोई भी व्याकरण पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सेम व्याकरण है। और उसके बाद में आप लोग जिस तरह से एक टीचर को, जिस तरह से मुझे जो हिंदी अनुवाद आता है उसी तरह से आपको आएगा। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, केवल शब्द रूप, धातु रूप, प्रत्यय वगैरह याद कर लो। और इसके अलावा जो छोटे छोटे टॉपिक है, लिंग, वचन, पुरुष, इसके जो वहाँ पर हमारे चैनल पर जो प्लेलिस्ट आपके कक्षा सात संस्कृत व्याकरण की है, उसके अंदर लिंग, वचन, पुरुष के नाम के जो विशेषण विशेष्य अव्यय, ये पांच जो टॉपिक बने हैं उसको आप ध्यान से पूरा पूरा एक बार देख लो, आपको बहुत कुछ समझ में आ जाएगा कि संस्कृत में अनुवाद कैसे होता है। अब इस लाइन का हम एक मिनट में भी अनुवाद कर सकते हैं, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं होता है। फायदा तब होगा तब आप शब्द रूप और धातु रूप के अनुसार अनुवाद करेंगे। अब देखो मैं एक एक शब्द का अर्थ बोलता हूं, वो व्याकरण के अनुसार, तो व्याकरण के अनुसार अर्थ बोलूंगा, एक एक शब्द का अनुवाद ऑटोमेटिक जुड़ जाएगा। देखो, बालिका अनारिका के मन में हमेशा बहुत बड़ी जिज्ञासा होती है, इसलिए वह बहुत से प्रश्नों को पूछती है। उसके प्रश्नों से सभी की बुद्धि चकरा जाती है, चक्र के समान घूमती है। क्लियर हुआ? अब नेक्स्ट पैराग्राफ देखते हैं। अब ये आपके पहला पैराग्राफ की दो लाइन तो आपके हो गई थी यहां तक। उसके बाद में अब यहां से शुरू करते हैं। प्रातः उत्थाय सा अन्वभवत् यत् तस्या मनः प्रसन्नं नास्ति। मनोविनोदाय सा भ्रमितुं गृहात् बहिः अगच्छत्। भ्रमणकाले सा अपश्यत् यत् मार्गाः सुसज्जिताः सन्ति। सा चिन्तयति किमर्थम् इयं सज्जः। सा अस्मरत् यत् अद्य तु मन्त्री आगमिष्यति, स अत्र किमर्थम् आगमिष्यति इति विषये तस्याः जिज्ञासाः प्रारब्धाः। गृहम् आगत्य सा पितरम् अपृच्छत्, पितः मंत्री किमर्थम् आगच्छति। यहां तक अनुवाद करते हैं, ठीक है ना। अब वो सुबह सुबह उठी तो उसके दिमाग में प्रश्न आया कि आज उसके मनोरंजन के लिए, एंजॉय के लिए वो घर से बाहर घूमने के लिए जाना चाहती है। और जब वो घूमने गई तो उसे याद आया, उसने देखा कि मार्ग बहुत ही सुसज्जित है। सुसज्जित का मतलब होता है सजाए हुए, ठीक है ना। रास्ते बहुत अच्छे से सजाए हुए हैं और उन रास्तों को सजाए हुए देखकर उसे याद आया कि आज तो मंत्री आ रहे हैं। फिर मंत्री किस लिए आ रहे हैं इसके विषय में उसकी जिज्ञासा शुरू हो गई। घर आकर के उसने पिता को पूछा कि मंत्री किस लिए आ रहे हैं। यहां तक अनुवाद करते हैं, उसके बाद में फिर मैक्स देखेंगे।
प्रातः यानी सुबह, उत्था यानी उठकर, उत उपसर्ग है, स्था धातु है और लेप प्रत्यय है, उठकर, लेप प्रत्यय हमेशा कर अर्थ करता है, तो उठकर। सा यानी उसने, अनु अभवत, अनु अभवत का मतलब अन्वयभवत, अनुभव किया, लंग लकार भूतकाल है। सुबह उठकर उसने अनुभव किया, यत यानी की, तस्याः, तत् सर्वनाम शब्द है, षष्ठी विभक्ति एक वचन है, तस्य यानी उसका, मन यानी मन, प्रसन्नम यानी प्रसन्न, न अस्ति यानी नहीं है। सुबह उठकर के उसने अनुभव किया कि उसका मन प्रसन्न नहीं है, ठीक है ना, उसका मन प्रसन्न न अस्ति यानी नहीं है, न का मतलब नहीं, अस्ति यानी है, ओके। सुबह उठकर उसने अनुभव किया कि उसका मन प्रसन्न नहीं है। क्लियर हुआ। मनोविनोदाय, देखो मनोविनोद शब्द है अकारांत, मनोविनोद का जब रूप चलता है तो चतुर्थी विभक्ति एक वचन में मनोविनोदाय होता है, होता है कि नहीं होता है? रामाय की तरह मनोविनोदाय, तो चतुर्थी विभक्ति में आपके संप्रदान कारक होता है, संप्रदान का मतलब के लिए, तो मनोविनोदाय यानी मनो, मनोरंजन के लिए, मनोविनोदाय का मतलब होता है मनोरंजन के लिए। सा यानी वह, भ्रमितुम, देखो भ्रम धातु है, भ्रम का मतलब घूमना होता है, भ्रमण करना होता है, और तुमुन प्रत्यय लास्ट में, देखो तुम जहां पर भी लास्ट में आता है ना उसका मतलब होता है तुमुन प्रत्यय, और तुमुन प्रत्यय का अर्थ होता है के लिए, तो भ्रमितुम यानी घूमने के लिए, भ्रमितुम यानी घूमने के लिए, ग्रहात यानी घर से, पंचमी विभक्ति है, देखिए रामात बालकात, पंचमी अधिकरण, पंचमी में आपके अपादान कारक होता है, अपादान से अलग होता है कि नहीं होता है, तो ग्रहात यानी घर से अलग होने की स्थिति है। बही यानी बाहर, बही यानी बाहर, अगच्छत यानी जाएं, ठीक है ना, अगच्छत यानी गई, गम धातु है, लंग लकार भूतकाल है, मतलब भूतकाल मतलब गई। मनोरंजन के लिए वह घूमने के लिए घर से बाहर गई। इसके बाद में देखिए भ्रमण काले यानी घूमने के समय, सप्तमी एक वचन है, सा यानी उसने, सा तत् सर्वनाम शब्द है, सा का मतलब वह भी होता है उसने भी होता है, जैसा वाक्य वैसा अर्थ। सा यानी उसने, उसने कहां लगता है? भूतकाल में। अपश्चत, अपश्चत के अंदर दृश्य धातु है, दृश्य का मतलब देखना होता है, लेकिन जब रूप चलता है तो पश्यति पश्यत पश्यंती हो जाता है, और भूतकाल में अपश्चत अपश्चताम अपश्चन, अपश्यत यानी देखा, उसने देखा, यत यानी की, छोटा वाला की, मार्गाः सुसज्जिताः सन्ति, मार्गाः प्रथमा बहुवचन है तो ये करता है, ठीक है ना, प्रथमा विभक्ति वाला कर्ता होता है। यहाँ अपश्चत के अंदर एक वाक्य पूरा हो गया, क्योंकि घूमने के समय उसने देखा, क्रिया आ गई, वाक्य पूरा हो गया। यत यानी कि, मार्गा यानी मार्ग, सुसज्जिता यानी सजाए हुए, संति यानी है, ये संति बहुवचन के लिए, संति यानी है, सभी मार्ग सजाए हुए हैं। सा यानी उसने, अचिंत, सा यानी वह, चिंतियति यानी सोचती है, सा यानी वह, चिंतयति यानी सोचती है, वह सोचती है। किमर्थम इयम सज्जा, इयम यानी ये, किमर्थम यानी किस लिए, सज्जा यानी तैयार की जा रहे हैं, सजाए जा रहे हैं। इयम यानी यह है, यह है, किमर्थम यानी किस लिए, सज्जा यानी सजाए जा रहे हैं। शा अस्मरत, सा यानी उसने, अस्मरत स्मृति धातु, स्मृति का मतलब याद करना, भूतकाल अर्थ में अस्मरत यानी याद किया, उसने याद किया। यत यानी की, यत यानी की छोटा वाला, अद्य यानी आज, तू यानी तो, मंत्री यानी मंत्री, आगमिष्यति यानी आएँगे, आ, आ उपसर्ग है, गम धातु है, लिट लकार है, आएँगे। उसने याद किया कि आज तो मंत्री आएँगे। स अत्र किमर्थम आगमिष्यति, स यानी वे, अत्र यानी यहाँ, किमर्थम यानी किस लिए, आगमिष्यति यानी आएँगे, इति यानी इस विषय यानी विषय में, सप्तमी एक वचन है, तस्या षष्ठी एक वचन है, उसकी जिज्ञासा यानी जिज्ञासाएँ, क्योंकि जिज्ञासा आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, प्रथमा बहुवचन है, जिज्ञासाएँ प्रारब्धा यानी शुरू हो गई, ये भी बहुवचन है, प्र उपसर्ग है, आ उपसर्ग है, रब धातु है, कत प्रत्यय है, प्रथमा बहुवचन है, ठीक है ना, प्रारब्धा यानी शुरू हो गई। इस विषय में उसकी जिज्ञासाएँ शुरू हो गई। फिर इस लाइन को देख लीजिए, उसने क्या बोला, वह सोचती है यह किस लिए, यह किस लिए सजाए जा रहे हैं। उसने याद किया कि आज तो मंत्री आएँगे। स अत्र किमर्थम आगमिष्यति, वे यहाँ किस लिए आएँगे, इसके विषय में उसकी जिज्ञासाएँ शुरू हो गई, जानने की इच्छाएँ शुरू हो गई। गृहम यानी घर, आगत्य यानी आकर, आ उपसर्ग गम धातु ले प्रत्यय आगत्य यानी आकर, सा यानी उसने, पितरम यानी पिता को, द्वितीय एक वचन है, पितरम ऋकारांत शब्द है, अपृच्छत यानी पूछा, घर आकर उसने पिता को पूछा, पिता यानी हे पिताजी, ये ऋकारांत शब्द है, संबोधन एक वचन है, पिता हे पिता यानी हे पिताजी, मंत्री किमर्थम आगच्छति, मंत्री यानी मंत्री, किमर्थम यानी किस लिए, आगच्छति यानी आ रहे हैं। इसने अपने पिता को क्या पूछा, मंत्री किस लिए आ रहे हैं। अब पूरे पैराग्राफ का देख लो, फिर नेक्स्ट पैराग्राफ बनाते हैं। सुबह उठ करके उसने अनुभव किया कि उसका मन प्रसन्न नहीं है। मनोरंजन के लिए वह घूमने के लिए बाहर, घर से बाहर गई। घूमने के समय उसने देखा कि मार्ग सुशोभित है। उसने वह सोचती है, यह किस लिए तैयार किए जा रहे हैं। उसने याद किया कि आज तो मंत्री आएँगे, वे यहाँ किस लिए आएँगे, इस विषय में उसकी जिज्ञासाएँ शुरू हो गई। घर आकर उसने पिता को पूछा, हे पिताजी, मंत्री किस लिए आ रहे हैं? अब आगे देखिए, यहाँ तक अपन कर चुके हैं मंत्री किस लिए आ रहे हैं। पिता अवदत, पिता ने कहा, पिता अवदत यानी पिता ने कहा, पुत्री यानी हे पुत्री, नद्या यानी नदी के, षष्ठी एक वचन है, ऊपरी यानी ऊपर, ये अव्यय शब्द है, नवीन है सेतु निर्मित है, ये सेतु यानी बाँध, ये उकारांत पुल्लिंग शब्द है, इसके दो विशेषण है, एक तो वो नया है और एक ये बना हुआ है, इसलिए इसमें भी प्रथमा एक वचन है, इसमें भी प्रथमा एक वचन है। नया बाँध बना हुआ है, नदी के ऊपर नया बाँध बना हुआ है। तस्य उद्घाटनार्थम, उद्घाटनार्थम, तस्य यानी उसके, षष्ठी एक वचन, उद्घाटनार्थम यानी उद्घाटन के लिए, उसके उद्घाटन के लिए मंत्री आगच्छति, मंत्री आ रहे हैं, उसके उद्घाटन के लिए मंत्री आ रहे हैं। क्लियर हुआ? नदी के ऊपर नवीन बाँध बना हुआ है, उसके उद्घाटन के लिए मंत्री आ रहे हैं। मंत्री है वो मंत्री नकारांत शब्द है, प्रथमा एक वचन में इस तरह से आ, आ, मंत्री होता है, ई बड़ा होता है, ये पुल्लिंग शब्द है। अनारिका पुनः पृच्छति, अनारिका प्रथमा एक वचन है, कर्ता बन गए, ये संस्कृत शब्द है। हिंदी और संस्कृत में प्रथमा एक वचन है, आकारांत स्त्रीलिंग शब्द एक जैसा ही होता है, तो ये संस्कृत शब्द है अनारिका, और हिंदी में भी अनारिका होता है। पुनः यानी फिर से, पृच्छति यानी पूछती है, अनारिका फिर से पूछती है, पिता हे पिता, कि मंत्री सेतु निर्माणम अकरोत्, किम यानी क्या, मंत्री यानी मंत्री ने, ने क्यों लगा, क्योंकि प्रथमा एक वचन है, कर्ता ने, सेतु हो, ये सेतु उकारांत पुल्लिंग शब्द है, षष्ठी एक वचन में सेतु हो होता है। कैसे, रघु का रघो है ना, भानु का भानो, उसी तरह से सेतु का सेतु हो, यानी बाँध का निर्माण यानी निर्माण, अक्रोत यानी किया था, क्रिय धातु लंग लकार भूतकाल है, अक्रोत यानी किया था। हे पिता, क्या मंत्री ने बाँध का निर्माण किया था? पिता अकथयत, पिता ने कहा। यहाँ पर पिता आकारांत, आकारांत नहीं है, रिकारांत पुल्लिंग शब्द है, और प्रथमा एक वचन में पिता शब्द होता है, आपको पता है, रिकारांत आपने याद किया होगा, पिता पितरौ पितरः, नहीं याद किया तो शब्द रूप आप याद कर लीजिए, हमारे चैनल पर समझाए हुए हैं, समझ लीजिए, और उसके बाद में रटने हैं, कोई भी बुक के अंदर आपको मिल जाएँगे। पिता अकथयत यानी पिता ने कहा, ये कत धातु है, और लंग लकार भूतकाल है। अकथयत यानी कहा, न ही पुत्री, न का मतलब होता है नहीं, और इस ही का कोई मतलब नहीं होता है। नहीं पुत्री, सेतो निर्माणम कर्म करा अकुर्वन, सेतो यानी बाँध का षष्ठी एक वचन, निर्माण यानी निर्माण, कर्म करा, कर्म कर्म कर शब्द है जो कि अपने मजदूर अर्थ में होता है। तो मजदूरों ने, मजदूरों क्यों आया? क्योंकि बहुवचन है, प्रथमा बहुवचन है। ने क्यों आया? क्योंकि प्रथमा है, प्रथमा कर्ता ने, प्रथमा विभक्ति बहुवचन है। नहीं पुत्री, बाँध का निर्माण कारीगरों ने अकुर्वन यानी किया। अकुर्वन के अंदर भी बहुवचन है, क्योंकि कर्ता बहुवचन होता है तो क्रिया भी बहुवचन होता है। तो यहाँ क्रिया धातु है, अकरोत, अकुरुताम, अकुर्वन, इस तरह से रूप चलता है। अकुर्वन प्रथमा बहुवचन, प्रथम पुरुष बहुवचन है। नहीं पुत्री, बाँध का निर्माण कारीगरों ने किया। पुनः अनारिकाया प्रश्न आसीत, पुनः यानी फिर से, अनारिकाया षष्ठी एक वचन, अनारिका का प्रश्न है यानी प्रश्न, आसीत यानी था, फिर से अनारिका का प्रश्न था। यदि कर्म करा सेतो निर्माणम अकुर्वन, यदि यानी यदि, कर्म करा यानी कारीगर, कारीगरों ने प्रथमा बहुवचन, सेतो यानी बाँध का षष्ठी एक वचन, निर्माणम यानी निर्माण, अकुर्वन यानी किया, क्रिया धातु प्रथम पुरुष बहुवचन। यदि कारीगरों ने बाँध का निर्माण किया या मजदूरों ने बाँध के, बाँध का निर्माण किया, तदा यानी तब, मंत्री यानी मंत्री, किमर्थम यानी किस लिए, आगच्छति यानी आ रहे हैं, तब, तदा ये आपका अव्यय शब्द है, ये कोई पुल्लिंग स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग नहीं है, तीनों लिंगों में प्रयुक्त होता है। मंत्री यानी मंत्री, किमर्थम ये भी अव्यय शब्द है, किस लिए, आगच्छति यानी आ रहे हैं, आ उपसर्ग है, गम धातु है, लटलकार प्रथम पुरुष एक वचन है। पिता अवदत यानी पिता ने कहा, पिता रिकारांत शब्द प्रथमा एक वचन आपको पता है, ये कर्ता बन गया, अवदत यानी कहा, कर्ता और क्रिया सेंटेंस पूरा। यतो ही, ये देखो ही शब्द है ना, इसकी वजह से यहां पर यतो बना है, वरना यहां पर यतः होता। उत्वय विसर्ग संधि से यतः यानी क्योंकि, स यानी वह, वे, अस्माकम यानी हमारे, अस्मद सर्वनाम शब्द है, षष्ठी बहुवचन है, अस्मद यानी हमारे, देशस्य यानी देश के, षष्ठी एक वचन के लगेगा, षष्ठी संबंध का के की, देश के, मंत्री यानी मंत्री, मंत्री हैं, क्योंकि वे हमारे देश के मंत्री हैं। पिता, ठीक है ना, ये संबोधन सूचक है, एक वचन है, इसलिए क्या होगा, हे पिता, पिता यानी हे पिता, सेतु निर्माणाय प्रस्ताराणि कुतः आयन्ति, सेतु यानी बाँध के निर्माणा, निर्माणाय यानी निर्माण के लिए चतुर्थी एक वचन है, रामाय निर्माणाय निर्माण के लिए, प्रस्त्रानी प्रस्त्राणी यानी पत्थर, कुतः यानी कहां से, आयांति यानी आते हैं। हे पिता, बांध के निर्माण के लिए पत्थर कहां से आते हैं? किम तानी मंत्री ददाति, किम यानी क्या, तानी यानी उनको, मंत्री यानी मंत्री, ददाति यानी देता है। दा धातु है, दा का मतलब देना, ठीक है ना। क्या, तानी यानी उनको, प्रस्तराणी के लिए ये नपुंसकलिंग आया, उनको मंत्री ददाती मंत्री देता है। हे पिता, बांध के निर्माण के लिए पत्थर कहां से आते हैं? क्या उनको मंत्री देते हैं? अब यहां से वापस देखते कहां से, कहां से, कहां से, कहां से, यहां से, क्योंकि मंत्री किमर्थम आगच्छति ये तो पहले हो गया था, यहां से लगाकर यहां तक फिर एक बार हिंदी बोलते हैं, फिर क्लियर आपको याद हो जाएगा। Hindi translate according to grammar करना चाहिए। जैसे कि पिता ने कहा, पुत्री नदी के ऊपर नवीन बांध बनाया हुआ है, उसके उद्घाटन के लिए मंत्री आ रहे हैं। अनारिका का फिर से प्रश्न था, अनारिका, अनारिका ने फिर से पूछा, हे पिता, क्या मंत्री ने बांध का निर्माण किया? पिता ने कहा, नहीं पुत्री, बांध का निर्माण मजदूरों ने किया। फिर अनारिका का प्रश्न था, यदि मजदूरों ने बांध का निर्माण किया तो मंत्री किस लिए आ रहे हैं? पिता ने कहा, क्योंकि वे हमारे देश के मंत्री हैं। हे पिता, बांध के निर्माण के लिए पत्थर कहां से आते हैं? क्या उनको मंत्री देते हैं? अब अपना नेक्स्ट पैराग्राफ, नेक्स्ट पैराग्राफ में विरक्त भावेन पिता उत्तरत, विरक्त भाव से पिता ने उत्तर दिया। विरक्त भावेन तृतीया एक वचन है, विरक्त भाव से तृतीयाकरण से पिता यानी पिता ने, उत्तरत यानी उत्तर दिया। विरक्त भाव से पिता ने उत्तर दिया। अनारिके प्रस्तराणि जनाः पर्वतेभ्य आनयन्ति। प्रस्तराणि यानी पत्थर, जना यानी लोग, पत्थरों को द्वितीय बहुवचन, जना यानी लोग प्रथमा बहुवचन करता, पर्वतेभ्य पंचमी बहुवचन, पंचमी अपादान से अलग, तो यहां अलग होने का भाव है देखो, पर्वतों से, से लगा है यहां पर, से क्यों लगा? क्योंकि पंचमी विभक्ति है, सारा खेल विभक्ति पे है। जो विभक्ति हैं आपको याद होगी शब्द रूप, तो आप सारे अर्थ अपने आप कर सकते हो और हिंदी वाक्य का संस्कृत में आप खुद कर सकते हो। पत्थरों को लोग पर्वतों से आनयन्ति यानी लाते हैं, पत्थरों को लोग पर्वतों से लाते हैं। पिता यानी हे पिता, तरही यानी तो, किम यानी क्या, तो क्या, तरही यानी तो, किम यानी क्या, एतदर्थम यानी इसके लिए, एतदर्थम यानी इसके लिए, मंत्री यानी मंत्री, धनम यानी धन, ददाति यानी देता है, तो क्या इसके लिए मंत्री धन देता है, ददाति यानी देता है। विरक्त भाव से पिता ने उत्तर दिया, हे अनारिका, पत्थरों को लोग पर्वतों से लाते हैं। हे पिता, क्या तो क्या इसके लिए मंत्री धन देता है? क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखिए, तस्य षष्ठी एक वचन, उसके पार्श्वे पास में, पार्श्वे का मतलब पास होता है, सप्तमी होने की वजह से में लगा है, पास में, धनानी यानी धन, प्रथमा बहुवचन ये करता है, कुतः है यानी कहां से, ये तसिल प्रत्यय है, ठीक है ना, तसिल प्रत्यय से अर्थ होता है, तो कहां से, से क्यों लगा? क्योंकि तय विसर्ग का मतलब होता है से। जयपुर तह यानी जयपुर से, अतः यानी यहां से, ततः यानी वहां से, कुतः यानी कहां से, तो कुतः का मतलब कहां से, तय विसर्ग समझ में आया। उसके पास में धन कहां से आगच्छन्ति यानी आता है, उनके पास में धन कहां से आता है। एतान प्रश्नान श्रुत्वा पिता अवदत्। एतान आपके एतद सर्वनाम शब्द है, द्वितीय बहुवचन है, क्योंकि प्रश्न इसका विशेष्य है और ये विशेषण है, तो स्वयं विभक्ति होगी। द्वितीय बहुवचन का मतलब को होता है, द्वितीय का मतलब को, द्वितीय क्रम को। इन प्रश्नों को श्रुत्वा यानी सुनकर, श्रु धातु कत्वा प्रत्यय, कत्वा प्रत्यय का मतलब कर होता है, श्रुत्वा यानी सुनकर, पिता यानी पिता ने, अवदत यानी कहा। इन प्रश्नों को सुनकर पिता ने कहा, अरे यानी अरे, प्रजा धनम प्रयच्छन्ति, प्रजा यानी प्रजा, धनम यानी धन, प्रयच्छन्ति यानी देती हैं, अरे प्रजा धन देती है। दोबारा देख लो, इन प्रश्नों को सुनकर पिता ने कहा, अरे प्रजा धन देती है। विस्मिता अनारिका पुनः पृच्छति, विस्मिता यानी आश्चर्यचकित, अनारिका यानी अनारिका, पुनः यानी फिर से, अपृच्छति यानी पूछा, तो यहां पर ने लगेगा, यहां पर भूतकाल आ गया, तो आश्चर्यचकित अनारिका ने फिर से पूछा। अपृच्छत में आपको पता है पृच्छ धातु लंग लकार भूतकाल प्रथम पुरुष एक वचन है, अपृच्छत यानी पूछा। विस्मिता विशेषण है किसका? अनारिका का। अनारिका की विशेषता है वो आश्चर्यचकित है, तो आश्चर्यचकित अनारिका, प्रथमा एक वचन, प्रथमा एक वचन। आश्चर्यचकित अनारिका ने फिर से पूछा, हे पिता, कर्म करा पर्वतेभ्य प्रस्तराणि आनयन्ति, ते एव सेतुं निर्मान्ति, प्रजा धनं ददति, तथापि सेतोः उद्घाटनार्थं मंत्री किमर्थम् आगच्छति? कर्मकरा यानी मजदूर, पर्वतेभ्य यानी पर्वतों से, पंचमी बहुवचन, प्रस्त्राणि पत्थरों को द्वितीय बहुवचन, आनयन्ति यानी लाते हैं, आ उपसर्ग नी धातु है, नी का मतलब ले जाना होता है, जब आ उपसर्ग हो जाता है तो लाना हो जाता है, ठीक है ना, ले आते हैं। ते यानी वे, तत् सर्वनाम शब्द है, पुल्लिंग प्रथमा बहुवचन, स तौ ते, ते यानी वे, एव यानी ही, वे ही, सेतुम यानी बांध को, निर्मांति यानी बनाते हैं, वे ही बांध को बनाते हैं। कारीगर पर्वतों से पत्थर लाते हैं, वे ही बांध को बनाते हैं। प्रजा धनम ददती, प्रजा धन देती है, ठीक है ना, प्रजा धन देती है। तथापि फिर भी, तथापि यानी फिर भी, सेतो हो यानी बांध के, षष्ठी एक वचन, तथापि आपका अव्यय, फिर भी बांध के उद्घाटनार्थम यानी उद्घाटन के लिए, लास्ट में देखो अर्थम आता है, उसका मतलब होता है के लिए, ठीक है ना, उसका मतलब क्या होता है?
उसका मतलब होता है के लिए। उद्घाटनार्थम यानी उद्घाटन के लिए, मंत्री यानी मंत्री किमर्थम यानी किस लिए आगच्छति यानी आ रहे हैं। फिर भी बाँध के उद्घाटन के लिए मंत्री किस लिए आ रहे हैं, ठीक है, वे ही बाँध को बनाते हैं। प्रजा धन देती है, ये ददती बहुवचन है, ठीक है ना, प्रजा बहुवचन है इसलिए बहुवचन, बहुवचन का ये दा धातु का अलग से ही रूप चलता है, इसलिए इसको आप ऐसे समझो ददती, ठीक है ना, ददाति दत्त है ददती, इस तरह से इसका रूप चलता है। ददाति एक वचन होता है, दत्त द्विवचन होता है, दत्ती बहुवचन होता है। प्रजा धन देती है, फिर भी बाँध के उद्घाटन के लिए मंत्री किस लिए आ रहे हैं। एक पैराग्राफ पूरा देखो, उसके बाद में ये शुरू करते हैं। विरक्त भाव से पिता ने उत्तर दिया, हे अनारिका, पत्थरों को लोग पर्वतों से लाते हैं। हे पिता, तो क्या इसके लिए मंत्री धन देता है? उनके पास में धन कहां से आता है? इन प्रश्नों को सुनकर के पिता ने कहा, अरे प्रजा धन देती है। आश्चर्यचकित अनारिका ने फिर से पूछा, हे पिता, कारीगर पर्वतों से पत्थरों को लाते हैं, वे ही बाँध का निर्माण करते हैं, फिर भी आ, आ, निर्माण करते हैं, प्रजा धन देती है, फिर भी बाँध के उद्घाटन के लिए मंत्री किस लिए आ रहे हैं? क्लियर हुआ? अब ये अंतिम पैराग्राफ देख लीजिए। पिता अवदत्, प्रथमम् एव अहम् अकथयं यत् स देशस्य मंत्री अस्ति, स जनप्रतिनिधि अपि अस्ति। जनतायाः अनेन निर्मितस्य सेतोः उद्घाटनाय प्रतिनिधिः आमन्त्रितः भवति। चल सुसज्जिता भूत्वा विद्यालयं चल। अनारिकाया मनसि इतः अपि बहवः प्रश्नाः सन्ति। पिता अवदत् यानी पिता ने कहा, प्रथमा एक वचन, वद धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। पिता ने कहा, प्रथमम एव, मैं हलंत हुआ एव हो गया, प्रथमम यानी पहले, एव यानी ही, पहले ही, अहम यानी मैंने, अकथयम यानी कहा था, अकथयम कत धातु लंग लकार भूतकाल, अकथयत अकथयताम अकथयन अकथय अकथयतम अकथयत अकथयम, उत्तम पुरुष एक वचन है। एम के साथ में हमेशा उत्तम पुरुष एक वचन आया है, चाहे लट लकार हो, चाहे लंग लकार भूतकाल, चाहे लोट लकार कोई भी हो, उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया आएगी। अहम यानी मैंने, अकथयम यानी कहा था, यत यानी की, पहले ही, पहले ही मैंने कहा था कि स यानी वे, देश से यानी देश के, मंत्री यानी मंत्री, अस्ति यानी है, वे देश के मंत्री है, ठीक है ना। पिता ने कहा, पहले ही मैंने कहा था कि वे देश के मंत्री है। स जनप्रतिनिधि अपि अस्ति, स यानी वे, स यानी वे, जनप्रतिनिधि यानी जनप्रतिनिधि लोगों के द्वारा चुने हुए, अपि यानी भी, अस्ति यानी है, वे जनप्रतिनिधि भी है। जनतायाः धनेन निर्मितस्य सेतु उद्घाटनाय जनप्रतिनिधि आमंत्रितः भवति। जनतायाः षष्ठी एक वचन, जनता के धनेन यानी धन से तृतीया एक वचन, धन से से क्यों लगा? तृतीया होने की वजह से करण से निर्मित से यानी बनाए हुए, यहाँ षष्ठी एक वचन है, यहाँ भी षष्ठी एक वचन है तो ये उकारांत है इसलिए सेतो है, ये अकारांत है इसलिए तस्य है। निर्मित से यानी बनाए हुए, ये विशेषण है, ये विशेष्य है तो के यहाँ पे लगेगा, बनाए हुए बाँध के उद्घाटनाय, रामाय, बालकाय, चतुर्थी है ना तो उद्घाटन के लिए, चतुर्थी संप्रदान के लिए जनप्रतिनिधि यानी जनप्रतिनिधि आमंत्रित है यानी आमंत्रित भवती यानी होता है, आमंत्रित होता है। जनता के सची एक वचन, धन से तृतीया एक वचन, बनाए हुए बाँध के षष्ठी एक वचन, उद्घाटन के लिए चतुर्थी एक वचन, जनप्रतिनिधि प्रथमा एक वचन, आमंत्रित है प्रथमा एक वचन, भवती यानी होता है, ये आमंत्रित विशेषण है जनप्रतिनिधि का, ठीक है ना। जनता के धन से बनाए हुए बाँध के उद्घाटन के लिए जनप्रतिनिधि आमंत्रित होता है। चल यानी चलो, ये कोई हिंदी शब्द नहीं है, ये लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन है। चलतु चलताम चलंतु चल चलतम चलत, तो ये चल है, चल यानी चलो, ऑर्डर दिया जाता है लोट लकार में। सुसज्जिता यानी तैयार, अकारांत स्त्रीलिंग शब्द है। भूत्वा यानी होकर, ये आपका कत्वा प्रत्यय है, कत्वा प्रत्यय लगते ही वो अव्यय शब्द बन जाता है। विद्यालयम यानी विद्यालय, चल यानी चलो, चलो तैयार होकर विद्यालय चलो। अनारिकायाः षष्ठी एक वचन, अनारिका के मनसी सप्तमी एक वचन, मन में, इत अपि यानी अब भी, इत अपि यानी अब भी, बहवा यानी बहुत से, बहु शब्द है, बहु का मतलब होता है बहुत सारे, उसका प्रथमा बहुवचन में बहवह होता है, रघु और भानु की तरह भानवे बहवे यानी बहुत से। प्रश्ना प्रथमा बहुवचन, यह भी प्रथमा बहुवचन, प्रश्ना यानी प्रश्न, संति यानी है। अनारिका के मन में अभी भी बहुत से प्रश्न है। पूरा पैराग्राफ पूरा देख लो, उसके बाद में पाठ पूरा हो जाएगा, मतलब अनुवाद पूरा हो जाएगा, फिर शब्दार्थ देखेंगे, उसके बाद में प्रश्नोत्तर देखेंगे। पिता ने कहा, पहले ही मैंने कहा था कि वे देश के मंत्री हैं, वे जनप्रतिनिधि भी हैं, जनता के धन से बनाए हुए बाँध के उद्घाटन के लिए जनप्रतिनिधि आमंत्रित होता है। चलो तैयार होकर विद्यालय चलो। अनारिका के मन में अभी भी बहुत से प्रश्न है। क्लियर हुआ? अब शब्दार्थ लेते हैं। मैती यानी बड़ी, मैती यानी बड़ी। ग्रेट जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा। क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी। अन्वय भवत यानी अनुभव किया। फेल्ट मनोविनादा यानी मन प्रसन्न करने के लिए। फॉर रेस्क्रिशन चिंतित यानी सोचती है। थिंग्स अस्मरत यानी याद किया। रिमेंबर्ड सेतो यानी पुल, ब्रिज।
उदत्रत यानी उद अतरत यानी उत्तर दिया, आंसवर्ड। फिर इसके बाद में है प्रस्त्राणी यानी पत्थर, स्टोन्स, सर्वकाराय यानी सरकार के लिए, फॉर द गवर्नमेंट, उद्घाटनार्थ उद्घाटन के लिए, फॉर द इनॉग्रेशन, निर्मांति निर्माण करते हैं, बनाते हैं, कॉन्स्ट्रक्ट कॉन्स्ट्रक्ट ददती यानी देते हैं, गिव, शब्दार्थ पूरे हुए। अब आपके जो है अभ्यास, उच्चारणम करोति यानी उच्चारण करो, सिर्फ बोलना है, उच्चारण करना मतलब बोलना है। मंत्री निर्माणम भ्रात्रा कर्मकराः जिज्ञासा पितृ रात्रीणाम उद्घाटनार्थम पितृभ्याम नेतरी अपृच्छत चिंतयति, पूरा हुआ। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है अधोलिखितानां प्रश्नानां उत्तराणि लिखत। नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर लिखिए। कस्याः महती जिज्ञासा वर्तते, तो यहाँ पर देखिए कस्या यानी किसके बहुत बड़ी जिज्ञासा है, तो कस्या यानी अनारिकायाः, तो इसकी जगह आप लिख दोगे अनारिकायाः महती जिज्ञासा वर्तते और क्वेश्चन मार्क की जगह खड़ी पाई लिख देना। पूरा रटने की जरूरत नहीं है, ये किम सर्वनाम शब्द के जो भी मिल जाते हैं आपको उसकी जगह आपको क्या है चेंज करना है, बाकी आपको सेम टू सेम लिखना, उत्तर बन जाएगा। देखो कस्या लिख देना इसकी जगह, कस्या की जगह अनारिकायाः, बाकी सेम टू सेम लिखना है। क्या लिखोगे? अनारिकायाः महती जिज्ञासा वर्तते, खड़ी पाई, उत्तर बन जाएगा। अनारिका के मन में बहुत बड़ी जिज्ञासा थी। मंत्री किमर्थम आगच्छति, मंत्री किस लिए आ रहे हैं, तो किमर्थम की जगह आप क्या लिखोगे, है ना, सेतो हो उद्घाटनार्थम यानी कि बांध के उद्घाटन के लिए। तो ये हो गया आपके, क्या हो गया, मंत्री सेतो उद्घाटनार्थम आगच्छति, मंत्री बांध के उद्घाटन के लिए आते हैं, उत्तर बन जाएगा। फिर सेतु निर्माणम के अकुर्वन, सेतु का निर्माण किसने किया, के यानी किसने, अकुर्वन यानी किया, तो ये बहुवचन है तो बहुवचन में उत्तर आएगा। के की जगह आपको क्या लिखना है, कर्म कराहा, बाकी आपको सेम टू सेम लिखना है। तो बांध का निर्माण कारीगरों ने किया, उत्तर बन जाएगा। सेतु निर्माणाय कर, कर्म करा प्रस्त्राणी कुतः आनयन्ति, यानी कहां से लाते हैं, बांध के निर्माण के लिए कारीगर पत्थर कहां से लाते हैं, तो कुतः की जगह आपको कई बार पढ़ा है पर्वतेभ्य, बाकी सेम टू सेम लिखना है। कुतः की जगह आपको क्या लिखना है, पर्वतेभ्य। बांध के निर्माण के लिए कारीगर पत्थरों को पर्वतों से लाते हैं। क्लियर हुआ। के सर्वकाराय धनम प्रयच्छन्ति, कौन सरकार के लिए धन देता है, तो इसके आंसर में आपको क्या लिखना है, प्रजाः, किसकी जगह, के की जगह, प्रजाः सर्वकाराय धनम प्रयच्छन्ति, प्रजा सरकार के लिए धन देती है। इस तरह से क्वेश्चन के अंदर ही आंसर होता है, आपको उसका निर्माण करना है, बनाना है।
और अगर उत्तर पूछे एक पदेन उत्तर, है ना, इधर अगर प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन ददत तो एक पद में देना है तो सिर्फ़ ये ये लिखना है। और उत्तराणि ददत यानी उत्तर लिखना है तो सारा पूरा लिखना है। इसलिए कस्या की जगह आपको अनारिका है लिखना, बाकी सेम टू सेम। किमर्थम की जगह सेतु उद्घाटनार्थम, के की जगह कर्मकरा, कुतः की जगह पर्वतेभ्य, प्रजा की तरह के की जगह प्रजा लिखना है। इस तरह से दूसरा क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब देखिए, इस तरह से ये जैसे अपन प्रश्नों के उत्तर बनाते हैं, वैसे उत्तर के प्रश्न बनाने हैं। कैसे बनाने हैं? तीसरे क्वेश्चन में देखते हैं। अब ये तीसरा क्वेश्चन है, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माण कुरुत। रेखांकित पदों को आधार बना करके प्रश्न निर्माण करो। रेखांकित पद है, उसको आधार बनाना है। ऊपर जो था वहाँ पर रेखांकित नहीं था, लेकिन देखिए अब प्रजा यहाँ पर होता तो प्रश्न बनाने के लिए अपन को क्या करना पड़ता? के लिखना पड़ता, और प्रश्न में क्वेश्चन मार्क चिन्ह होता है, लेकिन ये तो सारे उत्तर है, इनके क्या है, खड़ी पाई है। इसकी जगह अपन को क्या करना है, क्योंकि देखिए अब जैसे उत्तर है तो प्रश्न बनाना है तो खड़ी पाई की जगह क्वेश्चन मार्क बनाना पड़ेगा। और ये जिस लिंग का है, मतलब स्त्रीलिंग है, तो स्त्रीलिंग में किम सर्वनाम शब्द का क्या रूप चलता है वैसे अपने को चेंज करना है। रेखांकित पदों को आधार बना करके प्रश्न निर्माण करना है। जैसे पहला है अनारिकाया प्रश्न सर्वेषां बुद्धि चक्रवत भ्रमति। अनारिका के प्रश्नों से सभी की बुद्धि चक्र के समान घूमती है। बिल्कुल सिंपल है। अनारिका यहाँ की जगह कस्याह लिखना है, ठीक है ना। बाकी सेम टू सेम लिखना है, खड़ी पाई की जगह क्वेश्चन मार्क करना है, प्रश्न बन जाएगा, ठीक है ना। ये अनारिकाया की जगह अपन को कश्या लिखना है, बाकी सेम टू सेम लिखना है। कस्याह प्रश्न ही सर्वेषां बुद्धि चक्रवत भ्रमति। किसके प्रश्नों से सभी की बुद्धि चक्रवत घूमती है, प्रश्नवाचक चिन्ह, तो प्रश्न बन जाएगा। दूसरा देखो, मंत्रो मंत्री सेतु उद्घाटनार्थम आगच्छति। मंत्री बाँध के उद्घाटन के लिए आ रहे हैं। तो देखो अर्थम जहाँ पर भी आता है ना उद्घाटनार्थम, तो उसकी जगह अपन को क्या लिखना है कि उसकी जगह अपन को लिखना है किमर्थम, ठीक है ना। इसको आप देख सकते हो, मंत्री किमर्थम आगच्छति, सेम टू सेम है। मंत्री सेतो उद्घाटनार्थम आगच्छति, तो सेतो उद्घाटनार्थम उद्घाटनार्थम की जगह सेतु किमर्थम आगच्छति, सेतु के किसके लिए आ रहे हैं, तो अपने को यहाँ किमर्थम लिखना है, बाकी सेम टू सेम लिखना है। ओके, नेक्स्ट देखिए, कर्मकराः सेतु निर्माणम कुर्वन्ति। कारीगर, देखो यहाँ सेम टू सेम आ रहे हैं, सेतु निर्माणम के कुर्वन्ति, कर्मकरा सेतु निर्माणम कुर्वन्ति, तो कर्मकरा की जगह के लिखना है। कह कहू के, प्रथमा बहुवचन के में सर्वनाम शब्द पुल्लिंग में होता है के, तो के सेतु निर्माणम कुर्वन्ति, कौन बाँध का निर्माण करते हैं। पर्वतेभ्य की जगह केभ्य लिखोगे आप, क्या लिखोगे, केभ्य, यानी कहाँ से। इसकी जगह आप कुतः भी लिख सकते हो, ये वाला भी लिख सकते हो, कहाँ से पत्थर को लाकर बाँध का निर्माण किया जाता है। केभ्य का मतलब कहाँ से, किन से, ऐसा अर्थ होता है पंचमी अर्थ में। जना सर्वकाराय देशस्य विकासार्थम धनम दत्ती, लोग सरकार के लिए, देश के विकास के लिए धन देते हैं। तो सरकार यानी सरकार के लिए। तो किम सर्वनाम शब्द चतुर्थी एक वचन में क्या होगा? कस्मई यानी किन के लिए, कस्मई यानी किन के लिए। चतुर्थी एक वचन में किम सर्वनाम शब्द पुल्लिंग में कस्मई होता है। अब आपको उत्तर में यह नहीं लिखना है कि इसका पूरे का उत्तर सिर्फ कस्या ही लिख दोगे राइट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ये तो सिर्फ सिंबल है, आपको खुद को करना है। ये इसकी जगह लिखना है, इसकी जगह कस्या है लिखना है, बाकी सेम टू सेम लिखना है, तब जाके उत्तर बनेगा आपके। समझ में आ गया होगा। अब आपके जो है चौथा क्वेश्चन, और आप पेज नंबर आपको पता ही है 79 पे है आपकी बुक के अंदर। विभक्ति, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। उदाहरण के अनुसार अपने को रूपाणी लिखत यानी रूप लिखने हैं। जैसे प्रथमा विभक्ति है, पिता शब्द होता है प्रथमा एक वचन में, द्विवचन में पितरौ और बहुवचन में पितर है। और ये पितृ शब्द का जब रूप चलता है तब भ्रातृ शब्द का रूप चलेगा वो पितृ की तरह ही चलेगा। तो यहाँ पर होगा भ्राता, भ्रातरौ, भ्रातरः, सेम टू सेम होगा, इस तरीके से होगा, ठीक है ना, समझ में आ गया। अब नेक्स्ट देखते हैं। अभी आप लोग यहां देख सकते हो द्वितीय विभक्ति में दातारम, दातारो, दात्रिन, ठीक है ना, ये मिसप्रिंट है, मैं आपको बता दूंगा, मिस नहीं है, मतलब कंप्यूटर में छपता नहीं है। तो ये दात्री रिकारांत शब्द पुल्लिंग है, तो दात्री भी रिकारांत पुल्लिंग शब्द है, तो इसका होगा दातारम, दातारो, दात्रिन। लिख के बता देते हैं, ऐसे लिखते हैं, ठीक है ना। दात्रिन में भी डबल री है, बड़ी री की मात्रा होती है द्वितीय बहुवचन में, तो यहां पर दातारम, दातारो, दात्रिन, ठीक है। अब तृतीया विभक्ति में देखो, दाता, दात्री शब्द का यहां पर तृतीया में दात्रा, तो कर्त्री का क्या होगा? कर्ता, क्या होगा? कर्ता, ठीक है ना। अब यहां पर कर्तृभ्याम है, तो यहां पर क्या होगा? दातृभ्याम। अब यहां पर कर्तृभ्याम के अनुसार दातृभ्याम हुआ, तो यहां पर दातृभ्य के अनुसार कर्तृ का क्या होगा? कर्तृ भी। अब आप यहां देख सकते हो नेत्रे, नेत्रिभ्याम, नेत्रिभ्य, नेत्री शब्द रिकारांत है, विधात्रे, विधातृभ्याम, विधातृभ्य, इस तरह से विधात्री का भी होगा। अब देखिए काफी सारे रिकारांत शब्द आपको पता चल गया है। ये कर्तृ शब्द है, पंचमी में कर्तुः, कर्तृभ्याम, कर्तृभ्य, तो हर्ति का, हर्तृ का क्या होगा? हर्तुः, हर्तृभ्याम, हर्तृभ्य, ठीक है ना। इस तरह से आपका ये हर्तुः, हर्तृभ्याम, हर्तृभ्य रूप हो जाएगा। इसके बाद में आपका शब्द आता है पितृ, रिकारांत शब्द है, इसका षष्ठी एक वचन में, पंचमी षष्ठी एक एक वचन एक जैसा होता है। पितुः, पित्रो, पितृणाम, ये भी आपके द्वितीय बहुवचन में ऊपर था ना, वैसे इसका मिसप्रिंट है। यहाँ पर री के डबल री की मात्रा होती है, षष्ठी बहुवचन और द्वितीय बहुवचन में डबल री मतलब बड़ी री की मात्रा होती है। तो यहाँ पर होगा भ्रातृ का क्या होगा? भ्रातुः, भ्रात्रो, भ्रातृनाम, ये आपका भ्रातु, भ्रात्रो और भ्रातृनाम, भ्रातृनाम में री बड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद में सवित्री शब्द है, रिकारांत। सवितरी री छोटा होता है, और अभिनेत्री ये भी री छोटा है, अभिनेत्री शब्द है। नेत्री और अभिनेत्री दोनों अभी उपसर्ग है। बाकी सवित्रो तो अभिनेत्रो, सवित्रीषु तो अभिनेत्रीषु, ऐसे इसका रूप होगा, अभिनेत्रो अभिनेत्रीषु। फिर देखो जमात्री शब्द है, ठीक है ना, जमात्री, इसका हे जमाता है, हे जमातारौ, जमातरौ, हे जमातरः, तो इसका नप्त्री शब्द है, हे नप्त है, हे नप, हे नप्ता, नप्तारो, हे नप्तारः, ठीक है ना। इस तरह से इसका रूप होगा, हे नप्त है, हे नप्तरौ, हे नप्तर है, इस तरह से रूप होगा। और आगे संबोधन सूचक चिन्ह भी होगा। चौथा क्वेश्चन क्लियर हुआ। अब आप देख सकते हो पांचवा क्वेश्चन, कोष्टकेभ्यः समुचित पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्टकों से समुचित पद को चुन करके रिक्त स्थान भरो। इस कोष्टक में लिखा पित्रा या पितु, इन दोनों में से क्या आएगा? अहम प्रातः पित्रा सह भ्रमणाय गच्छामि। पित्रा क्यों आएगा? क्योंकि सह के योग में हमेशा तृतीया विभक्ति आती है, इसलिए ये तृतीया वाला आएगा, ये पंचमी षष्ठी वाला नहीं आएगा। क्या आएगा? पित्रा आएगा, ठीक है। अब देखिए, बाला आपणात भ्रातु भ्रात्रे फलानि आनयति। बालक बाजार से फल को लाते हैं, किसके लिए? भाई से लाते हैं या फिर भाई के लिए लाते हैं? तो बालक बाजार से भाई से फल लाते हैं, वो नहीं बैठ रहा है। बालक बाजार से भाई के लिए, चतुर्थी एक वचन आएगा, भ्रात्रे यानी भाई के लिए। कर्म करा सेतु निर्माणस्य कर्तारम भवन्ति या कर्तारः भवन्ति, तो भवन्ति है तो भवन्ति बहुवचन है तो कर्तारः आएगा। कर्तारम द्वितीय एक वचन है, कर्तारः आएगा इसके अंदर, क्योंकि ये सारी चीज शब्दरूप और धातुरूप पूरे याद होते हैं और विशेषण विशेष याद होते हैं तो जाकर के आप कर सकते हो। तो यहां पर आप क्या आएगा? करता रहे, क्योंकि कर्म करा, ये कर्म करा कारीगर होते हैं, बांध के निर्माण के कर्ता होते हैं, तो ये कर्ता क्या है? विशेषण है इसका, इसलिए यहां पर आ गया। अब मम खाली जगह तू एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि अददात। मम पिता तू एतेषां प्रश्नानाम उत्तराणि अददात। मेरे पिता ने तो इन प्रश्नों के उत्तर दे दिए। पिता ने आएगा तो प्रथमा आएगा, पिता पितर है, अददात ये एक वचन है इसलिए पिता आएगा, ये बहुवचन है तो यहां बहुवचन होता तो ये आता, लेकिन ये सिर्फ एक वचन की वजह से सिर्फ क्या आएगा? पिता।
इस तरह से आपका ये हो गया। अब देखिए, तब खाली जगह कुत्र जीविकोपार्जनम कुरुता है। कुरुता है, ये द्विवचन है, क्रिया द्विवचन है। तुम्हारे दोनों भाई कहाँ पर जीविका उपार्जन कर रहे हैं, ये द्विवचन है। तो अपने को यहाँ पर भी ये भ्रात्र है, ये तो बहुवचन है, भ्राता भ्रात्रो भ्रात्र है, और ये भ्रात्रौ ये द्विवचन है, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, भ्रात्रौ। वचन का पता लगा करके इस तरह से आपको फील करना है। यहाँ पर आपके छठा क्वेश्चन देखिए, चित्रम दृष्ट्वा मंजूषात पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयत। ठीक है ना, चित्र को देख करके मंजूषा से पदों को और मंजूषा से पदों को प्रयोग में ला करके वाक्य बनाने। ये चित्र है, ये बस है और ये लड़के खड़े हैं, बरसात हो रही है और ये सब है वो यहाँ पर अम्ब्रेला लेके खड़े हैं, छत्र लेके खड़े हैं। तो यहाँ पर देखिए, धारयन्ति बाला बसयानम छत्रम ते आरोहयन्ति वर्षायाम। तो कितने सेंटेंस बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर धारयन्ति और आरोहन्ति दो ही क्रिया है, इसलिए दो ही सेंटेंस बनेंगे। पहला सेंटेंस क्या बनेगा, देखो, बाला वर्षायाम छत्रम धारयन्ति, सभी बालक वर्षा ऋतु में, सप्तमी एक वचन है, छत्रम यानी छाता और धारयन्ति यानी धारण करते हैं। सभी बालक वर्षा ऋतु में छाता धारण करते हैं। अब दूसरा सेंटेंस होगा, ते यानी वे, वर्षयानम यानी बस यान में, आरोहंती यानी चढ़ते हैं, वे बस यान में चढ़ते हैं। दो ही सेंटेंस बनेंगे। तो पहला सेंटेंस क्या बनेगा, आ, बाला की जगह छात्रा लिख दिया, नो प्रॉब्लम, चलो बाला बना दिया। बालाहा यानी बालक, वर्षायाम यानी वर्षा में, छत्रम यानी छाता, धारयंती यानी धारण कर रहे हैं। तो अब देखिए वर्षायाम यहाँ पर मैं हलंत है और यहाँ अनुस्वार है, यहाँ छत्रम में मैं हलंत है और यहाँ अनुस्वार है। उसका रीजन क्या है कि जब सेंटेंस में अपन कोई भी शब्द लिखते हैं तो मैं हलंत कहाँ होगा, अनुस्वार कहाँ होगा। बाद वाले शब्द का पहला अक्षर व्यंजन है इसलिए अनुस्वार आएगा। इसके बाद वाला शब्द है धारयंती का ध व्यंजन है इसलिए अनुस्वार आएगा, इसलिए यहाँ अनुस्वार है और ये व्याकरण की दृष्टि से राइट है। वहां पर चाहे कैसे भी हो, स्वतंत्र रूप से लिखते हैं तब मैं हलंत लिखना चाहिए, जब सेंटेंस में लिखते हैं तब बाद वाले शब्द का पहला अक्षर व्यंजन होता है तो अनुस्वार लिखना चाहिए। ये आपके पहला सेंटेंस बन गया। अब दूसरा सेंटेंस क्या बनेगा, ते वसयानम आरोहंती। तो यहां हमने लिख दिया ते वसयानम आरोहंती, वे बस यान में चढ़ते हैं। यहां पर मैं हलंत क्यों आया, क्योंकि बाद वाले शब्द का पहला अक्षर क्या है, स्वर है, इसलिए अनुस्वार मैं हलंत आएगा, बाकी अनुस्वार आ जाता। ये मैं और अनुस्वार एक ही बात है, ये भी वर्षायाम है और आ, ये भी वर्षायाम है, तो मैं पढ़ते हैं इसको, ठीक है ना। इस तरह से छठा क्वेश्चन हो गया। अंतिम क्वेश्चन है आपके इस पार्ट का, अधोलिखितानि पदानि आधृत्य वाक्यम वाक्यानि रच्य। अब वाक्य बनाना आपके बस की बात थोड़ी है। जब तक आपको व्याकरण पूरी नहीं आती, शब्दरूप धातुरूप नहीं आते, तब तक आप कोई सेंटेंस थोड़े बना सकते हो। यहाँ पर तो एक शब्द लिखा हुआ है प्रश्न। इस प्रश्न के अंदर कौन सी विभक्ति है, या कर्ता है या कर्म है, वो भी आपको पता नहीं है। वो पता करने के लिए आपको ग्रामर पढ़ना बहुत जरूरी है। तो ये मैं बता देता हूँ, प्रश्न पुल्लिंग शब्द है, प्रश्न है, उसका प्रथमा विभक्ति बहुवचन है, इसका रूप चलता है प्रश्न है, प्रश्न प्रश्न। तो प्रथमा बहुवचन है तो इसको कर्ता बना करके अपने सेंटेंस बनाते हैं। अभ्यास पुस्तिकायाम या पुस्तिकायाम बहवः प्रश्ना सन्ति। ये सप्तमी एक वचन है, अधिकरण कारक हो गया और बहवः इसका विशेषण बन गया प्रश्ना का। तो ये प्रथमा बहुवचन है, ये भी प्रथमा बहुवचन है, लेकिन विशेषण बना दिया तो विशेषण कभी कर्ता नहीं होता है, तो ये प्रश्न आपके कर्ता बन गए। यहाँ सप्तमी है तो क्या होगा, पुस्तिका में यानी किताब में, बहवः यानी बहुत से, प्रश्न यानी प्रश्न, संति यानी है, पुस्तक में बहुत से प्रश्न हैं, तो प्रश्न शब्द का प्रयोग करते हुए अपन ने क्या बना दिया, सेंटेंस बना दिया। नवीन, नवीन ये प्रथमा विभक्ति एक वचन है, लेकिन ये कर्ता नहीं है क्योंकि एक विशेषण शब्द है, ठीक है ना, इसलिए इसको विशेषण बनाते हुए अपन एक सेंटेंस बना देते हैं। तो इसका क्या होगा, देखो नवीन का होगा अयम नवीन है पाठ्यक्रम है अस्ति, यह नवीन पाठ्यक्रम है, तो ये पाठ्यक्रम आपका कर्ता है और इसके दो विशेषण है, एक तो नवीन और एक अयम, ये सार्वनामिक विशेषण है। यह है नवीन पाठ्यक्रम है, तो नवीन शब्द का प्रयोग करते हुए इस तरह से आप सेंटेंस बना सकते हो। अब है प्रातः, तो इसका सेंटेंस ये होगा अहम प्रातः चतुर्वादने उत्तिष्ठामि, मैं सुबह चार बजे उठता हूं। तो प्रातः शब्द का देखो चतुर्वादने चार बजे सप्तमी एक वचन है, ये प्रातः शब्द का प्रयोग करते हुए देखिए अहम के योग में हमेशा आ, उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया आती है, इसलिए अहम के साथ में ये उत्तम पुरुष एक वचन की क्रिया आ गई। अहम प्रातः चतुर्वादने उत्तिष्ठामि, मैं सुबह चार बजे उठता हूं। नेक्स्ट है आपका आगच्छति, ठीक है ना, आगच्छति यानी आता है, तो इसका सेंटेंस कैसे होगा, इसका सेंटेंस ऐसे होगा रमेश सर्वदा विद्यालयम आगच्छति, रमेश हमेशा विद्यालय आता है। तो आगच्छति का प्रयोग करते हुए अपन ने सेंटेंस बना दिया। अब है प्रयत्न, प्रसन्न है, तो इसका क्या होगा, संतोषी जन है सर्वदा प्रसन्न है तिष्ठति, संतोषी मनुष्य हमेशा प्रसन्न रहता है। तो प्रसन्न शब्द का प्रयोग कर दिया, आगच्छति का प्रयोग कर दिया, प्रातः का कर दिया, नवीन का कर दिया और प्रश्न का करके अपने सारे के सारे सेंटेंस बना दिए। इस तरह से ये पाठ आपका तेरहवां पूरा होता है। इसके बाद में जो पंद्रहवां पाठ है आपके लालन गीतम, ये भी हमारे चैनल पर उपलब्ध है। अभी तक आपने हमारे चैनल पर सारे पाठ नहीं पढ़े तो सारे के सारे पढ़ लीजिए, पूरे के पूरे हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं। इन्हीं शब्दों के साथ में हम अपनी मधुर वाणी को यही विराम देते हैं। भगवान आपका भला करें। हे भगवान भला सबका करो, लेकिन स्टार्ट हमसे करो।
छठी से दसवीं तक संपूर्ण संस्कृत पढ़ने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।